क्या आपको भी अजीबोगरीब सपने आते हैं? क्या आपको कभी सपना आया है कि आप पानी में डूब रहे हो? क्या आपको कभी सपना आया है कि आपका अपना कोई धोखा दे रहा हो? क्या आपको सपने में कोई जानवर दिखता है? क्या आप डर के भागते हैं? क्या ऐसा होता है कि आप सपने में आप खुद की मृत्यु देखें और आप डर गए हों और उस भय से आप आधी रात को जग गए हों? क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है? क्या आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप भागना चाह रहे हैं सपने में लेकिन आप भाग नहीं पा रहे हैं? आप उड़ना चाह रहे हैं पर आप उड़ नहीं पा रहे, आप बोलना चाह रहे हैं पर आप बोल नहीं पा रहे, आपको समझ में नहीं आ रहा कि ये सारे सपने इतने इलॉजिकल क्यों हैं? आखिर इन सपनों का रहस्य क्या है? ये क्या सपने हमें कोई मीनिंग बता रहे हैं? क्या हम चाहते हैं कि हमारे सपनों के बारे में हमें पता चले कि हमारे सपने क्यों आते हैं और ये हमें क्या बताना चाहते हैं? आज के वीडियो में देखते हैं हमारे सपनों का रहस्य। आज हम कोशिश करेंगे कि हम अपने सपनों को डीप मीनिंग दे पाए और आज के वीडियो का मेरा यही पर्पस है कि जो भी सपने आते हैं जिनमें आप फंसे हुए हैं या आप उनका मीनिंग जानना चाहते हैं, या अगर आपको कोई सपना कोई साइन दे रहा है या अगर आपको सपना कुछ वार्न करना चाहता है तो आप कर पाए अपने इंटरप्रिटेशन अपने सपनों का कर पाए, आप आप फ़ायदा उठा पाएँ जो आपको सिग्नल दे रहा है। अगर आपके घर पे रोज़ चिट्ठी आ रही है, रेगुलर बेसिस पे चिट्ठी आ रही है और अब अगर आप उसको नहीं खोलोगे तो वो चिट्ठी आती रहेगी, क्या फ़ायदा? अगर कोई आपको चिट्ठी भेज रहा है, कोई मैसेज भेज रहा है तो उसको पढ़ो, जानो, है ना? सो हेलो हाय नमस्ते, welcome back to my channel again. और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल psycho_sutra पर। मैं अलग अलग साइकोलॉजिकल टॉपिक्स पे बहुत सारे वीडियोस ला चुकी हूँ, लाइक इमोशन इंटेलिजेंस, चक्रास क्या होते हैं, parenting mistakes, how to activate chakras, dream क्या होता है, पर्सनालिटी क्या होती है, है ना, साइकोडायनेमिक थ्योरी सिगमंड फ्रॉइड के ऊपर मैं ला चुकी हूँ video, intelligence, positive psychology, happiness क्या है, वेलबींग क्या है, काफ़ी सारे वीडियोस मैं बनाती रहती हूँ। आज हम पढ़ेंगे इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम, आखिर सपने हमें आते क्यों हैं और सपने का, उन सपनों का मीनिंग क्या है। सबसे पहले ये बुक के बारे में आप जान लीजिए। यह सिगमंड फ्रॉइड ने लिखा है ये book the interpretation of dream. इस बुक के बाद ही इनका जो जलवा चला है साइकोलॉजी में, और ड्रीम्स के ऊपर बात इन्हीं के बाद किसी ने इतना एम्फेसिस किया है, इतना फोकस किया है ड्रीम के ऊपर, ठीक है। अब इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम जो है ये बुक लिखी गई थी सिगमंड फ्रॉइड के इन 1899, the founder of psychoanalysis. Psychoanalysis पे वीडियो अभी पर्सनालिटी वाले में मैंने बताया है, जस्ट वीडियो आया, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके आप देख लीजिए। अच्छा, टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, अगर आपको ज्वाइन करना है फॉर पीडीएफ नोट्स तो आप यू कैन ज्वाइन।
सो साइको एनालिसिस अप्रोच और साइकोडायनेमिक अप्रोच मॉडल पे मैं सेपरेट वीडियो अगला उसी पे आने वाला है, so stay tuned. In which the author introduces the theory of unconscious. जितने भी हमारे अनकॉन्शियस में जो चीज़ें, थॉट, फीलिंग्स, डिज़ायर होते हैं ना, जो भी अनकॉन्शियस में चले जाते हैं, वहीं से हमारे सपने आते हैं। माइंड के तीन पार्ट होते हैं। कॉन्शियस मतलब जिसमें हम अवेयर होते हैं कि अभी क्या चल रहा है, मैं बोल रही हूँ, आपके सामने फ़ोन है, आप सुन रहे हो, वो हो गया कॉन्शियस, आप कॉन्शियस है, कॉन्शियस माइंड एक्टिवेट है। अगर मैं बोलूँ कि आपने परसों तरसों क्या खाया है, ठीक है, ये आपकी मेमोरी कितनी तेज़ है, तो वो सबकॉन्शियस माइंड वाली चीज़ें हो गई, मेमोरी हो गई, ठीक है। अब जो जितने भी अनफुल डिज़ायर्स है, आपकी कुछ इच्छाएँ पूरी नहीं हुई, कुछ सपने पूरे नहीं हुए, आपके थॉट्स, आपका डर, फियर, एंगर, ये सारी अनकॉन्शियसली आपके अनकॉन्शियस ब्रेन में जाता है। और वहीं पे जितने भी आपके unfulfilled desires and thoughts and wishes होते हैं, वो सब का मिक्सचर वहाँ पे हो जाता है। और जब हम सोते हैं तो जिस उस टाइम हमारा अनकॉन्शियस ब्रेन ही एक्टिवेट होता है और हमें सारी चीज़ों को मिक्स करके एक मीनिंगफुल रूप में, आपको लगता हो कि आपका सपना इलॉजिकल है कि क्या सपना ही तो है, कुछ भी आ जाता है, नहीं, जानिए वो सपना क्यों आया है। अगर आपके सपने में सांप आया है तो वो क्या दर्शाना चाहता है, आपको क्या मैसेज देना चाहता है। अगर आपने सपने में कुछ सेक्सुअल Dream देखा है तो आप तो सोच के भी नहीं सोए थे, आप तो कभी सोचते भी नहीं हो कि मेरे सपने में सांप आएगा या कोई मुझे धोखा देगा या ये ऐसे कर सकती है या मैं किसी के साथ ऐसा कर सकता हूँ, लेकिन मेरे को मुझे ऐसा सपना क्यों आया। आप अपनी लाइफ को देखिए, आपकी लाइफ में उस टाइम क्या चल रहा है, आगे मैं बताऊंगी कैसे इंटरप्रेट करना है, Dream क्या होता है, कैसे आता है, ठीक है, टाइप्स, अप्रोचेस, जोन्स, है ना, मीनिंग, टाइप्स सब बताऊंगी, आपको जानना चाहिए, ठीक है। आपको डीप में जानना है, अगर देखिए इस वीडियो के बाद अगर आपको इंटरेस्ट आएगा तो आप और जानना चाहेंगे अगर ड्रीम्स के बारे में, तो आप ये बुक परचेज कर सकते हैं, ठीक है। बाय the way ये साइकोलॉजी का साइन होता है, सिंबल, ठीक है। और ये सिगमंड फ्रॉइड है, इनका तो जलवा चलता है साइकोलॉजी में। ओके, Dream क्या है? Dream is the succession of images, ideas, emotion, चित्र, विचार और भावनाओं का एक सक्सेशन है, ठीक है, समूह है। And sensation that usually occur in involuntary in the mind during the certain stages of sleep, सोते वक्त आते हैं, ठीक है। Humans can spend about two hours dreaming per night, मतलब लगभग हम देखा जाए तो रोज़ रात को हम ड्रीमिंग लगभग करते ही हैं। अच्छा, Dream कोई बोलेगा नहीं मुझे Dream नहीं आते, अगर आपको Dream आ चुका है और अगर वो पूरा हो चुका है और आपको याद नहीं है, मतलब आपकी स्लीप प्रॉपर हुई है। और अगर आप सपने के बीच में से उठे या जस्ट ख़त्म होने के बाद उठ गए या चालू ही हुआ था कुछ ऐसा अजीब चीज़ हो कि आप उठ गए और आपको वो सपना याद है क्योंकि आप बीच में उठे हो, आपकी स्लीप कंप्लीट नहीं हुई है। जब स्लीप कंप्लीट हो जाती है तो हम हमें हमारा सपना मोस्टली याद नहीं रहता है।
ठीक है। And each dream lasts for two to twenty minutes, ठीक है। उठने के बाद अगर हम, अ, याद, उठने के बाद हो सकता है कि हमको वैसे भी एटी परसेंट सपना तो हम भूल जाते हैं, ट्वेंटी परसेंट याद होता है, तो उठने के बाद हमको पाँच से दस, पंद्रह, बीस मिनट तक मैक्सिमम हमें वो सपना अच्छे से याद रहेगा, जितना भी याद। उसके बाद हम धीरे धीरे भूल जाएंगे। कभी कभी होता है ना कि अरे सुबह याद था बट अभी मैं रात को भूल गई क्या आया था, कुछ ऐसा ऐसा आया था, हम भूल जाते हैं, ठीक है। Although the dreamer can, uh, may perceive the dream as being much as thin longer, लेकिन हम अपने ड्रीम को याद कर सकते हैं, उसके भी कुछ टेक्निक्स होते हैं। आप ड्रीम जर्नल, अच्छा ड्रीम जर्नल और Dream थेरेपी के ऊपर मैं सेपरेट वीडियो लाऊंगी। मैं एक चीज़ और बता दूं, आज मैं ड्रीम के ऊपर का एक प्लेलिस्ट स्टार्ट कर रही हूँ। ये इंट्रोडक्शन है, ड्रीम क्या होता है, फिर ड्रीम कैसे करते हैं, types of dream, luciddreaming के ऊपर वीडियो आएगा, ड्रीम जर्नल याद कैसे रखें, उसका मीनिंग कैसे करें, ड्रीम एनालिसिस के ऊपर वीडियो आएगा, ठीक है। काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है ये पूरी सीरीज़ और ये प्लेलिस्ट ज़रूर देखिए, ठीक है। Our mind is more active during the dream than then you are awake. जब हम सोते हैं तो हमारा, हमको ऐसा लगता है कि हमारा माइंड भी सो रहा है, नहीं, तभी हमारा अनकॉन्शियस मोस्टली हमारा माइंड एक्टिव ही तब होता है जब हम ड्रीम कर रहे होते हैं, ठीक है। ड्रीम से हमें क्या प्रॉफिट होता है कि ड्रीम से हम रिचार्ज हो जाते हैं और हमारी क्रिएटिविटी, हमारी इमेजिनेशन पावर, विजुअलाइजेशन पावर बढ़ जाती है, ठीक है। अब ऐसा देखा गया है रिसर्च से कि जो आदमी लोग होते हैं, जो मेन होते हैं, मेन को ज़्यादातर, अ, मोटर वाले, मतलब motor bikes, aggressive mainly aggressive dreams आते हैं, ठीक है, जिसमें फिजिकल एक्टिव कर रहे होते हैं, कुछ मार धाड़ कर रहे होते हैं, ठीक है। मेन को यूजुअली ऐसे ड्रीम्स आते हैं और वुमन को ज़्यादातर इमोशनल ड्रीम्स आते हैं जिसमें प्यार, नफरत ये सब हो, फैमिली हो, ठीक है, लव हो, वुमेन को ऐसे ड्रीम्स आते हैं। अब कई लोगों को प्रीमोनिशन, प्रीमोनिशन ड्रीम्स भी आते हैं। प्रीमोनिशन ड्रीम्स क्या होते हैं? देखो, प्रीमोनिशन मतलब कि जैसे मेरे एक दोस्त थे, उसने बोला कि मुझे पता है अभी कुछ, अ, वो तीन महीने पुरानी बात है, बट मैं आप बता देती हूँ, हमारी कुछ ऐसी बात चल रही थी, हम लोग लाइब्रेरी में बैठे थे और हमारी कुछ बात चल रही थी, तो उसने बोला कि यार मुझे, अ, एक महीने पहले पता है ऐसा ड्रीम आया था, वो सच हो गया था। तो देन I ask कौन सा ड्रीम, तो वो बोलती है कि, अ, मैंने देखा था कि मेरे ताऊ जी की तबीयत ख़राब है और मुझे उनको कॉल करना चाहिए, ठीक है। मैं बोला अच्छा, फिर फिर उसने बोला कि मैंने सपने से उठते ही उनको कॉल किया और वो सच में बीमार थे और मेरी उनसे बात हुई है और अगले दिन वो चल बसे। सो that is sign कि वो बीमार है, आप बात करो वरना आप वो चांस, अ, मिस कर जाओगे। तो ऐसे काफ़ी सारे सपने हमको पहले ही आ जाते हैं जो बाद में जाके सच हो जाते हैं, ठीक है। तो प्रीमोनिशन ड्रीम्स क्या होते हैं? ठीक है, प्रीकॉग्निशन भी कहते हैं। Turning in reality what you dream of, मतलब रियलिटी में उसका हो जाना जो भी आपने कभी सपना देखा हो। मेरे साथ भी कभी ऐसा हुआ है, मैंने एक बार देखा था कि मेरे कज़न्स आए, संडे का टाइम है और दिन है, और सुबह सुबह मेरे कज़न, मैंने दरवाज़ा खोला और मेरे कज़न्स आए हैं। ऐसा सच में हुआ। मैं संडे मॉर्निंग को उठी, मैंने मम्मी को बताया, मैं बताने जा रही थी कि मेरा ऐसा Dream आया, तब तक बेल बजी और देखा तो वही कज़न्स थे। Dream वो सच हुआ। आपके साथ भी अगर ऐसा एक्सपीरियंस हुआ है तो आप प्लीज़ कमेंट में लिखो, और मैं अभी आगे और मीनिंग बताऊंगी कि इस Dream का ये मीनिंग होता है, लेकिन हो सकता है कुछ छूट जाए, या जो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने वाली हूँ Dream एनालिसिस की, अगर आपने सांप देखा है तो उसका क्या मतलब है, अगर आपने पानी देखा है तो उसका क्या मतलब है, अगर आपने ऐसे ऐसे Dream देखा है तो उसका इंटरप्रिटेशन आप कैसे कर सकते हैं, आपको क्या मैसेज देना चाहता है, आपके Dream का क्या मतलब है, मैं वो वीडियो बनाने वाली हूँ। वो वीडियो मैं तभी बनाऊँगी जब आप जब आप कमेंट में लिखेंगे, ठीक है। आप प्लीज़ कमेंट कीजिए कि हमें ये सपना आया था, इसका मतलब क्या है, ताकि मैं वो सारी चीज़ों को अपने नेक्स्ट वीडियो में ला सकूँ और आपके क्वेश्चंस का आंसर कर सकूँ, ठीक है। तो do comment आपको जो भी सपना आया है कभी, और अगर आपको उसका इंटरप्रिटेशन जानना है तो, ठीक है। अगर आपको देखना है कि आप Dream कर रहे हैं या नहीं, ठीक है, तो आप कैसे देखें, आप Dream में देखो, कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हमें पता होता है कि सपना चल रहा है तो हम ऐसे रिलैक्स हो जाते हैं कि अच्छा ये तो सपना है। अगर आपको ये आ, करना है, देजा वू का भी नाम सुना होगा, वो मैं आगे डिस्कस करूँगी। Dream में आप ना, ये फैक्ट है, दो फैक्ट कि Dream में आप पढ़ ही नहीं सकते सकते। अगर Dream में आपने देखा कि कुछ लिखा हुआ है और आपको पता करना है कि Dream है या रियलिटी है या क्या है, luciddreaming है, क्या है क्या है, तो उसके हम ऐसे टेस्ट कर सकते हैं कि आप सपने में अगर आपको पता चलना चलाना है कि ये Dream है या रियलिटी, तो आप देखो कि आप कुछ पढ़ के देखो, आप पढ़ नहीं पाओगे, और अपने आप को मिरर में देखो, आप मिरर में भी नहीं देख पाओगे, ठीक है। या अपने आप उंगलियों को गिनो, कभी कुछ ना कुछ अनयूजुअल आएगा। उंगलियों तो को अगर आप गिनना चाहोगे, अपने हाथ देखना देखना चाहोगे तो दो की दो ती, दो की जगह तीन दिखेगा, फिंगर्स दस की जगह ग्यारह दिखेंगे या कम दिखेंगे, पाँच ही दिखेंगे, आपका सर नहीं दिखेगा, मतलब कुछ भी अनयूजुअल हो रहा है रियलिटी से परे, तो उसका मतलब वो Dream है, ठीक है। आप अपने Dream को कंट्रोल कर सकते हैं, जो कि luciddreaming है, जो कि दूसरा <laughs> दूसरा टॉपिक है, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगी। If you remember your dream just after the, देखो हाँ ये चीज़ मैंने बताई थी, स्लीप के स्टेजेस में बताऊंगी कि N one, N two, N three, N four, ठीक है, और थर्ड वाला आर ई एम होता है, रैपी eye, rapid eye movement stage. अगर ये स्टेज हो गया है, इसके जस्ट बाद अगर आप उठ गए, ठीक है, अगर आप बीच में ही देखो चार स्टेज होते हैं, वन टू थ्री फोर, अगर आप थर्ड में Dream होता है, अगर आप थर्ड में ही उठ गया, थर्ड के जस्ट बाद उठ गया, फोर्थ स्टेप कंप्लीट नहीं किया, तो आपको सपना याद रहेगा। अगर आपने चारों स्टेप नींद के पूरे किए हैं, फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में गए, Dream देखा आर ई एम वाला, और फिर फोर्थ स्टेप में प्रॉपर स्लीप करके आ गए, तो आपको थोड़ा बहुत सपना याद रहेगा या सपना याद रहेगा ही नहीं, ठीक है।
Okay, dream are dreams are universal universal human experience. सपने सबको आते हैं, ठीक है, किसी को अजीब आते हैं, किसी को अच्छे आते हैं, और सब ये इसी में तो है कि मुझे ऐसा सपना क्यों है। काफ़ी लोग डिस्टर्ब भी हो जाते हैं। कई लोग को तो अपने मरे हुए फैमिली मेम्बर्स दिखते हैं जो कुछ साइन देना चाहते हैं, ठीक है, कुछ जो कुछ मैसेज देना चाहते हैं आपको। तो आप डरिए मत, मैसेज लीजिए, that a you know ये ब्लेसिंग है। So dreams are the universal universal human experience that can be described as a state of consciousness characterized by sensory, cognitive and emotional occurrence during the sleep. ठीक है, सोने के दौरान आपने देखा होगा कि सपने में कुछ भी चल रहा है चल रहा है। अगर आपके रियल लाइफ में आपकी मम्मी उस टाइम कुछ काम कर रही है और कुछ आवाज़ें हो रही है, तो वो आवाज़ें आपको असलियत में सुनाई देंगी। कभी कभी ऐसा नहीं होता कि आप मस्त सपना दे, देख रहे होते हो, हवा में उड़ रहे हो, अचानक से हवा में उड़ते उड़ते सपने में आपके ऊपर पानी या बारिश हो रही है, तो आप समझ नहीं पाते कि अभी तो सनी डे था, अभी तो सूरज निकल रहा था, अचानक से कुछ भी हो रहा है, ठीक है। लेकिन आप जब उठते हो तो रियलिटी में आपकी मम्मी आपके ऊपर छींटे डाल रही होती है कि बेटा उठ जाओ, बहुत देर हो गई, ठीक है। तो बाहर की रियलिटी, बाहर के एक्शंस आपके माइंड को, मतलब आपके ड्रीम को अफेक्ट करते हैं, ठीक है, जस्ट अ फैक्ट। न्यूरोसाइंटिस्ट और साइकोएनालिस्ट क्या कहते हैं इस बारे में देखते हैं। Neuroscientist are interested in trusted source of structures involve in dreaming production, dream organisation, मतलब ड्रीम बनता कैसे, कैसे ऑर्गेनाइज हुआ, कैसे प्रोड्यूस होता है और कैसे चलता है। न्यूरोसाइंटिस्ट इस चीज़ पे ध्यान देते हैं। साइको एनालिसिस वाले जो है, मतलब जो साइकोलॉजिस्ट, जो ड्रीम एनालिस्ट हैं, ठीक है, वो क्या देखते हैं, वो मीनिंग के ऊपर ज़्यादा ध्यान देते हैं, कहाँ से आया, कैसे आया, नहीं, उससे ज़्यादा उसका मतलब क्या है और वो हमें क्या बताना चाह रहा है, ठीक है। साइको एनालिसिस वाले लोग इस पे ध्यान देते हैं। इनफैक्ट ये इतना बड़ा एक सब्जेक्ट बन चुका है कि इसके ऊपर पूरी एक ब्रांच है, ओरेनोलॉजी बोलते हैं इसको, ठीक है, यहाँ पे एन आएगा, ओरेनोलॉजी, ठीक है। स्टडी ऑफ ड्रीम को क्या बोलते हैं, ओरेनोलॉजी, ठीक है। अब एक बहुत फेमस लाइन है कि फ्रॉइड ने ये बोला है, सिगमंड फ्रॉइड जी, इनका तो जलवा चलता है, मैं जब वीडियो में इनका नाम आता है मैं ये बोलती हूँ। एक सेपरेट वीडियो में बनाऊंगी सिगमंड फ्रॉइड पे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो उन्होंने क्या कहा है ड्रीम के बारे में कि ये एक पाथवे है टू द अनकॉन्शियस माइंड. अब कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस, प्रीकॉन्शियस, ठीक है, ये जो भी लेयर्स हैं माइंड के, जो टाइप्स हैं, उनके बारे में मैंने पर्सनालिटी में समझा रखा है। एक और वीडियो बनाने वाली हूँ, स्टे ट्यून्ड, ठीक है, उसमें और अच्छे से आएगा, समझ में आएगा आपको, ठीक है। अब इम्पोर्टेंस क्या है ड्रीम की, ड्रीम की इम्पोर्टेंस की बात करें तो ये हमारे इमोशन और प्रॉब्लम सॉल्विंग में काम, ठीक है, मतलब हेल्प करता है ड्रीम। ड्रीम्स आते हैं तो हमें वो रिचार्ज करते हैं और हमें मोर क्रिएटिव बनाते हैं, ठीक है। ये हमें हेल्प करते हैं कि हम ट्रैक पे रहें और अपनी जो एनर्जी है वो सही दिशा में लगाएं, मोटिवेशन देता है, ठीक है। अब दो टाइप के होते हैं, देखो दो टाइप के होते हैं कंपोनेंट्स, पहला होता है मैनिफेस्ट कंटेंट और लेटेंट कंटेंट। ये जब हम Dream करते हैं तो कोई बोलता है ना कि मैंने Dream में, मैंने Dream में देखा कि मैं पानी में स्विम करने गई थी लेकिन डूब गई, तो ये एक्चुअल इमेज बताया, जो उसने देखा उसने बता दिया, मतलब मैनिफेस्ट कंटेंट। अब उसका मीनिंग क्या है, उसके पीछे मीनिंग ये हो सकता है कि वो लाइफ में कुछ करना चाहती थी बट वो उसमें फेल हो गई, तो उसका जो डर लेके वो सोई थी वही उसके सपने में आया। उसका मीनिंग क्या है कि तुम बिना सेफ्टी के, अब इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है डिटेलिंग की, आप सब, आपको पूरा याद होना चाहिए कि डे क्या था, पीपल कितने थे, आपने प्रोटेक्शन ली थी कि नहीं कूदने से पहले, ठीक है, आपको स्विमिंग आती थी या नहीं, बिना स्विमिंग के ही आप कूद गए और डूब गए। तो उन सबका मीनिंग है कि तैयारी के साथ जाओगे तो नहीं डूबोगे, बिना तैयारी के साथ जाओगे तो कुछ भी काम करोगे तो वो असफल ही रहोगे। ये इसका हिडन मीनिंग है। अपने सपनों का खुद से मीनिंग निकालना सीखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। नहीं आता मदद लेनी है, मैं हूँ यहाँ पे, ठीक है। कमेंट कीजिए, टेलीग्राम में लिंक दिया हुआ है, ठीक है, टेलीग्राम का लिंक कमेंट में दिया हुआ है, उसमें जाके आप कांटेक्ट करें या कमेंट में लिखें, ठीक है। अब Dream जोन्स, तीन टाइप के Dream जोन्स होते हैं, ठीक, फिजिकल, इमोशनल और स्पिरिचुअल, जिसको मेंटल भी बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम फिजिकल की बात करें तो dreams about the problems of physical world, जो भी फिजिकल, जो भी मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में प्रॉब्लम है ना, कि अरे मुझसे ये नहीं हो रहा, मैं जिम नहीं जा पा रही, मेरा गाड़ी ठीक करवानी है एक महीने से काम है लेकिन ठीक करने के टाइम ही नहीं मिल रहा है, या स्पाउस से कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, तो सारी फिजिकल प्रॉब्लम्स होती है। तो ये फिजिकल प्रॉब्लम्स ही हमारे Dream में आ सकती हैं सपने में, ठीक है, कि आप फिजिकली इस वर्ल्ड में रियलिटी में कोई फेवलर, कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, वो आपके सपने में आ गया। इमोशनल बात करें तो अगर आप कुछ दिनों से परेशान हो, गुस-, गुस्से में हो, या आपको सैड फील हो रहा है, लो फील हो रहा है, आप रोना रोना कर रहे हो, ठीक होता है ना कभी कभी बहुत ज़्यादा हम इमोशनल हो जाता है, हमारा ब्रेकडाउन हो जाता है, ठीक है, तो वो, वो इमोशनल फीलिंग भी आपके सपने में आ सकती है, ठीक है। वो ये सब मिला के एक you know एक कहानी, स्टोरी, एक मूवी के रूप में आपको दिखाती है और आपको बस उसका मॉरल जानना होता है, आपको उसका मीनिंग जानना होता है। कितनी अच्छी बात है, हम ऐसे ही बोल देते कि सपना तो इलॉजिकल होता है, सपना ही तो था, चिंता मत करो, ठीक है। ऐसा नहीं है, हर सपना एक मीनिंग देता है, उसको जानना चाहिए, मैसेज लेना चाहिए। मेंटल और स्पिरिचुअल जोन क्या होता है कि wearing to a receive spiritual guidance. कई लोगों को सपनों में uh, कोई भगवान दिख जाते हैं या अपना कोई एंसेस्टर दिख जाता है, ठीक है, कोई अपना टीचर दिख जाता है जो उसको कुछ बताना चाह रहा है, ठीक है। आपने काफ़ी ऐसे सपने देखे होंगे या कहानियाँ सुनी होंगी, जैसे हाँ रामानुजन जो कि बहुत ही फेमस मैथमेटिशियन थे, तो उन्हों उन्हों उनको भी जो उन्होंने दिया है, ठीक है, जितने भी मैथमेटिकल जितने इक्वेशन थे, फॉर्मूलाज थे, वो उनको फॉर्मूला कहाँ से आए थे? वो बोलते थे कि मेरे सपने में माँ सरस्वती आती है और वही मुझे सॉल्यूशन और फार्मूला और इक्वेशन देती है, ठीक है, ऐसा हुआ है। और एल्बर्ट आइंस्टाइन ने भी कहा था कि मैं, मैंने Dream देखा था और Dream से ही मुझे ये रिलेटिविटी थ्योरी का कॉन्सेप्ट मिला था। सो, काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं ड्रीम्स का, अगर आप मतलब जान जाओ तो। अब देखिए कुछ कॉमन, सात तरह के कॉमन सपने हम लोग सब देखते हैं, ठीक है। मैं एक एक को एक्सप्लेन करूंगी Dream एनालिसिस वाले वीडियो में, जो कि अगला आएगा, ठीक है। इसलिए बोल रही हूँ आपको, जो ये तो कॉमन Dream से सबको, ज़रूरी नहीं कि आपको सातों आए हो, लेकिन कुछ तो आया होगा, ठीक है, मोस्टली। इसलिए कह रही हूँ आपके जो भी Dream कभी आया हो इंटरप्रिटेशन करवाना तो अपने Dream को कमेंट में लिखो, I will reply, और उसके ऊपर मैं वीडियो भी बनाऊंगी अगला, ठीक है। पहला होता है Dream ऑफ फॉलिंग। आपने सपने में देखा हो कि आप गिर रहे हो, गिरते वक्त अगर, इसका भी दो मीनिंग है, गिरते वक्त अगर आपको अच्छा लग रहा हो, ठीक है, इसका मतलब कि आप बहुत ऊपर कोई नेगेटिव कहीं चले गए थे और आप नीचे गिर रहे हो, अपना ग्राउंडेड हो रहे हो, ज़मीन पे आ रहे हो, रियलिटी में आ रहे हो, which is good. अगर आपको डर लग रहा है, ठीक है, आप चिल्ला रहे हो कि अरे मैं गिर रहा हूँ, गिर रहा करो, इसका मतलब वो रियलिटी में आप कुछ कर रहे हो जो करना नहीं चाह रहे हो या उसमें खतरा है, ठीक है। अपने हिसाब से, अपने लाइफ की सिचुएशन के हिसाब से आप इंटरप्रेट कर सकते हो। फिर हमने सपना देखा हुआ उड़ना, उड़ने वाला कि हम उड़ रहे हैं सपने में। फिर देखते हैं कि हम सपने में कई बार हम देखते हैं कि हम सेलिब्रिटी बन गए, कोई बड़ा आदमी बन गए, हम फेमस हो गए, ठीक है। फिर काफ़ी लड़कियां देखती हैं कि उनका दांत गिर गया है, ठीक है, टूथ फॉलिंग, लड़के और लड़कियां दोनों, ठीक है। उसका मतलब यही होता है कि वो प्रेग्नेंट होना चाहती है, wish to be they, they wish to be pregnant, ठीक है। फिर होता है बीइंग चेज वाला, देखते कोई हमारा पीछा कर रहा है या हम किसी का पीछा कर रहे हैं, ठीक है, या कोई हमें डराना चाह रहा है या हम किसी को डराना चाह रहे हैं, डिटेक्टिव बना है, किसी के साथ मिलकर घूम रहे हैं, ठीक है। फिर बीइंग नेकेड वाला होता है, शोइंग अप लेट, कि मैं हर चीज़ में लेट हो रही हूँ। कई अच्छा, कईयों ने देखा होगा ना कि हम एग्ज़ाम से पहले या बोर्ड से पहले बच्चों को बहुत आता है कि मैं फ़ेल हो गई या मैं लेट हो गई या मेरा पेन काम नहीं कर रहा या मेरा पेन मैं भूल गई घर पर, ठीक है। तो ऐसे ऐसे आते हैं। अब स्लीप के फाइव स्टेजेस जो मैंने बोले थे समझाऊंगी मैं, देखो वो क्या होता है। पहला होता है brain waves are rapid and low amplitude. Second होता है brain wave slow down dreams में स्टार्ट। थर्ड स्टेज होता है slower brain waves and deep dream, very deep dreams and sleep, and R E M most restful sleep with the most vivid dreams. पहले हम जब सोने जाते हैं तो हमारे माइंड में बहुत सारे थॉट्स चल रहे होते हैं, फिर वो धीरे धीरे हम शांत रहते हैं, कुछ नहीं सोचते हैं, तो वो सारे थॉट्स धीरे धीरे हटने लगते हैं, हमारा कॉन्शियस माइंड स्लो हो जाता है चीज़ें हटने लगती हैं और हम धीरे धीरे नींद की तरफ जाते हैं। सेकंड स्टेज क्या होता है कि हम आँख खोल खोल रहे होते हैं, बंद कर रहे होते हैं, खोल रहे होते हैं, बंद कर रहे होते हैं, तो खोल रहे होते हैं, बंद कर रहे ठीक है। तो बार बार खोलना बंद करना आइज जो होता है वो सेकंड उसमें आता है स्टेप में, ठीक है। धीरे धीरे हम स्लोली स्लोली हम नींद में जा ही रहे होते। तीसरा हम स्लीप, हम सो रहे होते हैं, ठीक है। चौथा हम Dream कर रहे होते हैं, ठीक है, कुछ ना कुछ हमको Dream आया होता है। और पांचवा जो R E M rapid eye movement, इसमें हम पूरा मस्त हमारे मस्त अंदर हम सपने देख रहे होते हैं लाइक अ फिल्म, और इन्जॉय कर रहे होते हैं, ये हो रहा है वो हो रहा है, ठीक है। इसके बाद एक और स्टेज होता है, अगर वो स्टेज, ये सारे स्टेजेस हो गए one two three four five, फिर एक स्टेज अगर पूरी ख़त्म हो गई, ठीक है, तो इसका मतलब हम प्रॉपर स्लीप हो गया हमारा, ठीक है। प्रॉपर स्लीप के बाद अगर हम उठ गए और हमको सपना नहीं याद है, या थोड़ा सा हमको ये पता है कि सपना देखा था पर क्या देखा था बिल्कुल नहीं याद, इसका मतलब कि आपने पूरी नींद अच्छे से ली है इसलिए आपको सपना याद नहीं। सपना याद उन्हीं लोग को होता है जिनके बीच जिनकी नींद पूरी नहीं हो रही होती है, ठीक है। अगर पाँच या छः स्टेजेस हैं सोने की और अगर आप तीसरे और चौथे पे उठ रहे हो, इसका मतलब आपकी नींद पूरी नहीं हुई है, इसलिए आपको सपना वो याद रहता है, ठीक है। सो ये स्लीपिंग की स्टेज है। अभी कुछ कॉमन और ड्रीम्स है कि अगर आप एलिवेटर में हो, आप समझ लीजिए कि आप लिफ्ट में हो, अगर आपको लिफ्ट में डर लग रहा है या आप हेल्पलेस फील कर रहे हो या ऑप्रेसिव फील कर रहे हो, तो इसका मतलब क्या है, मतलब कि ऐसा हो सकता है कोई क्लॉस्ट्रोफोबिक पर्सन हो, उसका वो कुछ दर्शा रहा हो, ठीक है। या ऐसा हो सकता है कि आपको कोई दबा रहा हो या रियल लाइफ में आपको किसी की हेल्प चाहिए पर आपकी कोई हेल्प नहीं कर रहा है, ठीक है, तो हेल्पलेसनेस ये शो करता है। फिर दांत टूटना, दांत टूटना ऐसा हो सकता है कि आपको डर है कि आप जल्दी जल्दी एज, एज हो रही है आपकी, ठीक है, जल्दी जल्दी आप एजिंग ना करो, ठीक, कंसर्न होता है कुल जो हमेशा जवान दिखना चाहते हैं ना, उनको सपने ऐसे ही आते हैं, उनके बाल झड़ गए, उनके दांत ऐसे हो गए, उनके स्किन प्रॉब्लम हो गई, जो ज़्यादा अपने फिजिकल बॉडी पे ध्यान देते हैं, ठीक है। ड्राइविंग अ कार, या हम कोई कार चला रहे होते हैं और कई बार ऐसा होता है कि हमको जहाँ जाना होता है ना, जैसे आज रात मुझे मम्मी ने बोला फॉर एग्जांपल कि कल जाके तुम यहाँ से ये चीज़ ले आना, अब वो सपने में मेरे वही आ गई, वही चल गया, ठीक है, ताकि मैं भूलूँ ना, ऐसा भी होता है सिंपल। दूसरा ये हो सकता है कि मैं, मैंने सपने में देखा कि मैं कार चला रही हूँ और सामने एकदम ही अलग रास्ता है, ठीक है, और वहाँ पे दो रास्ते निकल रहे हैं और मैं जिस रास्ते पे गई वो रास्ता मुझे अच्छा लग रहा है। मतलब रियल लाइफ में आपके पास दो या तीन ऑप्शन है, उसमें से जो आपको सही लग रहा है आप उस रास्ते पे जाओ, ठीक है, ये साइन है। और डिटेल में देखिए, मुझे आपके सपना पूरा पता नहीं है, इसलिए मैं एज अ।
एवरेज लेवल पे बता रही हूँ। स्पेसिफिक सपना होगा that I can interpret, क्योंकि मैंने वर्कशॉप पूरी कर रखी है Dream एनालिसिस पे, इसलिए मैं आपको समझा भी सकती हूँ, बता भी सकती हूँ, ठीक है। फिर होता है फॉलिंग, हम कहीं से गिर रहे हों, इसका मतलब कि हम अनस्टेबल है अपनी रियल लाइफ में और हमें बैलेंस की ज़रूरत है। नेकेड मतलब हम खुद को छुपाना चाहते हैं रियल लाइफ में, हम जो है वो बाहर दिखाई नहीं रहे, ठीक है। लूजिंग समवन, इसका मतलब कि या तो हमें हमेशा खुद को खोने का डर है या दूसरे को खोने का डर है। डाइंग, ठीक है, डाइंग अगर हम खुद मर रहे हैं इसका मतलब हम चाहते हैं कि रियल लाइफ में हमको कोई अटेंशन दे, हमको अटेंशन नहीं मिल रहा, हमको वो वैलिडेशन नहीं मिल रहा है, ठीक है। या ऐसा भी हो सकता है कि कुछ चेंज हो रहा है या कुछ ट्रांजिशन आ रहा है, ठीक है। अच्छा, कई बार ऐसा होता है ना कि हम अ, डूब रहे होते हैं फिर अचानक से उड़ रहे होते हैं, लाइक अभी तो डूब रहे थे और अब मस्त उड़ रहे हैं। इसका मतलब ये भी होता है कि आपकी लाइफ में कोई ट्रांजिशन फेज आने वाला है, कुछ अच्छा आने वाला है, ठीक है। कि आप जो कर रहे हो वो करो, जो आप करना चाहते हो करो, ठीक है। It's a sign, it's a positive sign, positive negative देखना समझो, ठीक है। अपने सपनों को समझो, ऐसे ही छोड़ो मत इलॉजिकल बोल के, ठीक है, आप ही को हेल्प होगा। अब काफ़ी लोगों को नाइटमेयर्स बहुत आते हैं। अच्छा, काफ़ी लोगों को नाइटमेयर्स एक्सपीरियंस हुआ होगा, कईयों को luciddreaming हुआ, किसी को sleepparalysis आजकल बहुत हो रहा है लोगों को, है ना, क्यों होता है? या बचपन में अच्छा पहले नाइटमेयर्स मैं बता देती हूँ, ठीक है। Studies reveal that nightmares and bad dreams are attempt to cope up with the stressful life events. These are also sign of high cognitive brain maturation. क्या है इसका तात्पर्य? इसका मतलब ये है, नाइटमेयर्स, अगर हमने कोई बहुत ही बुरा सपना देखा, बुरा सपना आपने भी देखा होगा, एज्यूम कर लो कोई भी बुरी चीज़ ले लो सिचुएशन, आपने कोई बहुत ही बुरा सपना देखा, आप डर के उठ गए, इसका मतलब यह है कि आपकी रियल लाइफ में भी जो स्ट्रेसफुल लाइफ इवेंट चल रही है ना, कुछ ना कुछ गड़बड़ी आपकी रियल लाइफ में चल रही होगी, ठीक है। आपका पर्सनल लाइफ हो सकती है, लव लाइफ हो सकती है, आपकी वर्क लाइफ हो सकती है, आपकी फैमिली रिलेशन हो सकता है, ठीक है। उसमें चल रहा है और वो आपको सिखा रहा है कि आपको ये कोप अप करना है, आपको इससे लड़ना है, आपको इससे कैसे डील करना है, ठीक है। रियलिटी चेक, ठीक है। ड्रीम्स हमेशा हमको रियलिटी चेक देते हैं। काफ़ी लोग बोलते हैं कि तू उसके सपने की दुनिया में जीती है ना, जीती है क्या, उल्टा है। रियल लाइफ में तो हम सपने बुन रहे होते हैं और जो रियल रियलिटी, जो ड्रीम हम असली में जो सपने देखते हैं उसमें जो हमको रियलिटी चेक दिया जाता है उस पर हम ध्यान नहीं देते, है ना। ये नाइटमेयर्स हो गया, ठीक है, ओके। इसी में और मैं और बता देती हूँ, sleepparalysis क्या होता है। sleepparalysis में देखिए, आपने कई बार अगर आपको एक्सपीरियंस हुआ है तो आप समझ जाएंगे, नहीं हुआ है तो ध्यान दीजिए और नॉलेज लेने में क्या जा रहा है, ठीक है। सो sleepparalysis क्या होता है, sleepparalysis में देखिए, आपने कभी एक्सपीरियंस किया होगा बचपन या अभी भी अभी भी काफ़ी लोग होता है। इनफैक्ट अभी रिसेंटली मेरे किसी दोस्त को हुआ था और उसने मेरे से शेयर किया, then I you know तब मैंने उनको समझाया, then I explain to him और हर, ठीक है। आप किसी को भी, वैसे मेरे काफ़ी सारे दोस्त और कज़न्स और जितने भी जो कलीग्स हैं, काफ़ी सारे मेरे क्लाइंट्स ने भी ये चीज़ एडमिट की है कि हाँ उनको भी ये चीज़ एक्सपीरियंस हुई है। तो इसमें क्या होता है कि आप सो रहे होते हैं और अचानक से आपकी आँख खुलती है या आप हाफ अवेकन, ऐसा होता है कि आप जग रहे होते हैं लेकिन आप जग भी नहीं रहे होते, समझ रहे वो वाली स्टेट आप समझ पा रहे होंगे अगर, कि आपको पता है आप उठ गए हो लेकिन आप उठ नहीं पा रहे हो, आपकी आँखें खुली है, आपकी नींद खुली है, लेकिन आप फिर भी आपका बॉडी सो रही है, माइंड जग गया है, ऐसे समझ लो, ठीक है। बॉडी सो रही है, स्टेबल है, मतलब स्टेबल मतलब रिजिड है, हिल नहीं रही है, लेकिन आपकी आँखें खुल गई हैं, आपका ब्रेन एक्टिव है। ऐसे में आपको बड़ा डर लगता है, आप बोलना चाहते हो आप बोल नहीं पाते हो, आप हिलना चाहते हो हिल नहीं पाते हो, हाथ पैर हिलाना चाहते हो, मूवमेंट करना चाहते हो पर कर नहीं पाते हो। और उसी टाइम आपको ऐसा लगता है कि कोई आसपास है या कुछ अजीब सा क्रिएचर आपके ऊपर छाती पे बैठा है, आपको बहुत ही हैवी फील हो रहा होता है, ठीक है, आपको बहुत ही अजीब फील हो रहा है। अगर आपके बगल में आपके मम्मी पापा भाई बहन दोस्त कोई, कोई भी आपका पार्टनर सो रहा है, आप उसको भी तक अ, नहीं बोल सकते आप, क्योंकि हिल ही नहीं पाओगे, आप बोल ही नहीं पाओगे, ठीक है, आपके मुंह से आवाज़ नहीं निकलती उस टाइम, आप बहुत ज़्यादा घबराए हुए होते हो कि ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ, ये क्या हो रहा है, आप समझ नहीं पाते हो। इट्स नॉर्मल, sleepparalysis होता है, काफ़ियों को होता है, आपको भी हो रहा है, दैट इज़ नॉर्मल, डरने की बात नहीं है। इससे बचना कैसे है, कोई भी अपना अपना मंत्र है आप वो चैंट कर सकते हो, ठीक है। आप जिस भगवान में बिलीव करते हो, आप हनुमान चालीसा, मतलब मन के अंदर आप बोल तो नहीं सकते हो लेकिन मन में तो बोल सकते हो। अब बस आंखें बंद कर लीजिए, आप रिलैक्स कर लीजिए कि अच्छा ये sleepparalysis हो रहा है, कोई बात नहीं, पाँच मिनट में दोबारा ठीक भी हो जाएगा। आप ऐसा सोचो, मंत्र चांटिंग करो, अपने भगवान के बारे में बोलो, कोई मंत्र बोलो, कोई भजन गा लो, ठीक है, या अपने मम्मी पापा का नाम ले लो, या कुछ सोचने लग जाओ मम्मी पापा के बारे में, ठीक है, अपने माँ बाप के बारे में, बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। हाँ मुझे पता है बहुत डर लगता है, ठीक है, बट नॉर्मल है, ठीक हो जाएगा। ये जिनको भी हुआ है वो समझ रहे हैं, अगर हुआ है तो कमेंट सेक्शन में बताओ कि हाँ आपने ऐसा कुछ भी एक्सपीरियंस किया है या नहीं। बाकी बहुत सारे ड्रीम्स होते हैं, सबके अलग अलग मीनिंग होती है। ये तो एक स्टेज बताया मैंने, ऐसे ही luciddreaming भी है, उसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो लाऊंगी मैं, ठीक है। सो अगर आपको अपने सपनों का मतलब ढूंढना है, उड़ रहे हैं तो क्या मतलब है, गिर रहे हैं तो क्या मतलब है, ठीक है, कहीं घूमने गए हैं तो क्या मतलब है, कहीं डर रहे हैं, हमको सांप ने काट लिया तो क्या है, ठीक है। सांप देखिए, एक, एक मेरे सब्सक्राइबर है, उन्होंने कमेंट भी किया था कि मैं उनका केस डिस्कस कर देती हूँ कि उनके सपने में आया था कि वो स्नेक से बचते बचते मोगली की तरह उड़ गए, या किसी भी जानवर या पक्षी, हाँ पक्षी की तरह वो उड़ने लग गए ऊपर और वो बच गए और वो अपने गार्डन में थे। तो हम ये दर्शा सकते हैं कि वो किसी चीज़ से बच रहे थे जो कि सक्सेसफुल हो गए और वो उस सिचुएशन से निकल गए, उस प्रॉब्लम से निकल गए हैं, ठीक है, या उनको निकल जाना चाहिए।
तो ये पॉजिटिव है। जो स्नेक आप ऐसे, अब देखिए मुझे उनकी लाइफ में क्या चल रहा है पता नहीं, मैं एवरेज बता रही हूँ। मेरी बातों से आप खुद की लाइफ में वो चीज़ अप्लाई करोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट मीनिंग मिल जाएगा अपने सपनों का, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि वो जो स्नेक है, अगर आप उससे डर के भाग रहे हैं, मतलब वो कोई प्रॉब्लम है, कोई चीज़ है जिससे आप बचना चाह रहे हैं और आप उससे भाग रहे हैं और भागते भागते आप उससे पीछा छुड़ा ली क्योंकि सांप उड़ नहीं सकता और आपके पास पंख आ गए और आप उड़ गए, या पंख नहीं भी आया, आप ऐसे सपने में उड़ के चले गए ऊपर और बच गए, इसका मतलब आप उस स्ट्रेसफुल स्ट्रेस स्ट्रेसफुल सिचुएशन या इवेंट से या प्रॉब्लम से, उस सिचुएशन से बाहर निकल गए हो, which is a positive dream, ठीक है। ये आपको निकल जाना चाहिए, अब नहीं निकले हो तो ऐसे हम इंटरप्रेट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल्दी आएगा, Dream एनालिसिस। बहुत सारे, मैं वैसे भी बहुत सारे सपनों का मतलब बताऊंगी और आप भी कमेंट कीजिए आपका सपना क्या है, अगले वीडियो में बताती हूँ कि उसका मतलब क्या है, ठीक है। So thank you so much for watching. काफ़ी लोग मुझे बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं, पहले भी कहते थे कि इतने सालों तक तुमने साइकोलॉजी पढ़ी है, इतने अच्छे कम्युनिकेटर हो तुम, तो अब तुम्हारे पास इतनी नॉलेज है, तुम क्यों नहीं स्प्रेड कर रही हो। So then I started making video. तो जिन लोगों ने भी मुझे मोटिवेट किया है वीडियो बनाने के लिए, thank you so much, क्योंकि काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं, लोगों को काफ़ी कुछ पता चल रहा है। So stay connected and please do like, comment and subscribe. Thank you so much for watching. Bye.